ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक, आखिर में गाइस ये जैविक खेती होती क्या है, ये इतना चर्चा में क्यों रहती है, लोग इसके पीछे क्यों भागते हैं? जब आदमी काफ़ी पैसे कमा लेता है, काफ़ी अच्छा हो जाता है, उस प, अच्छा पहनने लगता है, अच्छी नौकरी पा जाता है, अच्छा बिजनेस हो जाता है, तो आखिर वो खाने के पीछे क्यों इतना बल देता है? जब उसको अच्छा खासा यूरिया से पैदा हुआ भोजन मिल जाता है, यूरिया से पैदा हुआ अनाज मिल जाता है, तो आदमी ऑर्गेनिक, आप भी कभी न कभी सुने होंगे कि ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक गेहूँ खाना है, ऑर्गेनिक अनाज खाना है, ऑर्गेनिक ये है, ऑर्गेनिक वो है। तो आखिर में गाइस आज हम बात करेंगे ऑर्गेनिक होता क्या है, आखिर में जैविक खेती होती क्या है। तो गाइस organic kheti जानने से पहले सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि भारत की जनसंख्या के लगभग 60 से 70 फीसदी आबादी खेती यानी खेती पर डिपेंड है, किसानी पर डिपेंड है। तो गाइस उन्नीस सौ सैंतालीस, तो यहाँ एक गाइस एक कह सकते हैं डेडलाइन थी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले, उन्नीस जब भारत गुलाम था कह सकते हैं मोटा मोटा, तो उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जो भी खेती जो भी खेती की पद्धति थी वो ऑर्गेनिक ही तरीके से होती थी। तो गाइज organic kheti कोई रॉकेट नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। organic kheti का मोटा मोटा मतलब हिंदी में समझिए कि जैविक खेती होती है। जब भी गाइज जब भी गाइज कोई भी फसल गोबर के कंपोस्ट से, फसलों के खरपतवार से या वर्मीज से या फिर जो भी नेचुरल सोर्स या खनिज वगैरह हैं उनसे मिला करके जब कोई कंपोस्ट या खाद तैयार की जाती है और उस खाद का प्रयोग जब किसी भी खेती को उगाने में किया जाता है तो वो खेती ऑर्गेनिक या जैविक खेती कही जाती है। तो गाइज मोटा मोटा यही होता है। गाइज भारत की साठ से सत्तर फीसदी जनसंख्या पूरी तरह से खेती पर डिपेंड करती है और यहाँ पे उन्नीस सौ सैंतालीस यानी कि गुलामी से जब भारत आज़ाद हुआ, तो जब भारत की आज़ादी वापस आई तो उस समय गाइस धीरे धीरे जनसंख्या में वृद्धि होने लगी और स्थिति ये हुई कि जनसंख्या विस्फोट की स्थिति में आ गई। आज लगभग एक सौ पैंतीस छत्तीस करोड़ की जनसंख्या है। तो गाइस इनके भरण पोषण के लिए वैज्ञानिक अपने तकनीक विकसित करने लगे, उसमें से फर्टिलाइज़र का भी विकास होने लगा, फर्टिलाइज़र की भी खोज होने लगी, तो उसमें यूरिया, डाई, पोटास ये सब तमाम चीज़ें जो है वैज्ञानिक लोग निकालने लगे, क्योंकि सबके पेट को भरना था, सब उत्पादन में वृद्धि करनी थी, तो वो कहाँ से होती। तो गाइस इस खेती से धीरे धीरे यानी ऑर्गेनिक जैविक खेती से धीरे धीरे लोग शिफ्ट होने लगे फर्टिलाइज़र वाली खेती पे। उत्पादन तो हालांकि बढ़ गया, लेकिन उससे नुकसान जब होना शुरू हुआ, लोगों के किडनी में प्रॉब्लम शुरू हो गई, लीवर में प्रॉब्लम शुरू हो गई, तमाम तरह की बीमारियां फैलने लगी। साथ ही साथ गाइज जब भी आप यूरिया वगैरह खाते हैं तो किडनी फेलियर की समस्याएं बढ़ जाती हैं, लीवर की समस्याएं बढ़ जाती हैं। तो इसको देखते हुए गाइज ये तो चलिए ठीक है आपकी बीमारी तक मामला था, लेकिन अब उत्पादन में भी कमी आने लगी। उसका रीज़न क्या था, जो अपना मृदा थी, जो मिट्टी थी, वो भी पॉल्यूटेड होने लगी, पूरी तरह से जहरीली होने लगी। साथ ही साथ गाइज जो आपके पेड़ पौधे हैं, इन्वायरमेंट है, वो भी प्रदूषित होने लगा। तो गाइज पैदावार में भी गिरावट होने लगी। तो इन सब को बैलेंस बनाने के लिए गवर्नमेंट भी हमारी प्रोत्साहित कर रही है और हम लोग भी आगे बढ़ रहे हैं। और उसी के क्रम में हमने इस लगभग पिछले साल भी मैंने किया था, जबकि मैं यूट्यूब पे नहीं था, कोई वीडियो नहीं बनाता था, तो उस समय मैंने गोबर से पहली बार जो है organic kheti किया था, जैविक खेती किया था और मैं सफल रहा था। लगभग जो आपको खेत दिखाते हैं, ये मेरा लगभग एक सवा बीघे के आसपास का ये पूरा एक प्लॉट है, जिसमें मैं लगभग आठ से दस कुंटल गेहूं को पैदा किया था और मैं आज भी वही खा रहा हूँ, मेरे पास अभी भी स्टोर करके रखा हुआ है। तो गाइस जो भी खेती हम अभी तक करते चले आ रहे हैं पिछले साल से, उसमें और भी इम्प्रूवमेंट के लिए मैंने इस बार गोबर के कंपोस्ट को छोड़कर, गोबर की खाद को छोड़कर, इस बार मैंने पौधे के द्वारा यानी कि ढैंचे के द्वारा जो कि मैंने बोल उगाया हुआ है, अब इसकी पैंतीस से चालीस दिन हो गए, इसकी जुताई की बारी है। तो मैं इस बार इससे ट्राई करने की कोशिश कर रहा हूं और मैं निश्चित रूप से सफल होऊंगा, क्योंकि मैं इसके बारे में अच्छे से जान गया हूं, समझ गया हूं और मैं इसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो भी कर रहा हूं, आपके साथ पूरा पूरा शेयर भी कर रहा हूं। तो ये भी organic kheti करने का एक प्रकार है। आ, कुछ लोग होते हैं जो कि वर्मीज़, जो केचुए होते हैं, जो कि केचुओं को किसान का मित्र भी कहा जाता है, तो केचुओं के माध्यम से भी बर्मीज उत्पन्न उत्पादित करते हैं अधिक से अधिक मात्रा में और उसको जो है खेतों में छोड़ देते हैं, उसके माध्यम से भी खेती करते हैं। तो वह इसी क्रम में मुझे एक बहुत अच्छी बात याद आ गई है कि अपना जो सिक्किम राज्य है, सिक्किम स्टेट है, वो पूरी तरह से 2016 के बाद से पूरी तरह से organic kheti कर रहा है। अभी तो ये भारत के लिए गर्व की बात नहीं है, पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो सिक्किम ये पहला राज्य बन गया है 2016 के बाद कि जहाँ के लगभग छाछठ हज़ार किसान, जैसा कि मुझे डेटा थोड़ा सा पढ़ा था मैंने, छाछठ हज़ार किसान वहाँ के जो भी हैं किसान, और लगातार वृद्धि होती जा रही, सभी लोग organic kheti पे आश्रित हो गए हैं और सभी लोग organic kheti कर रहे हैं। तो गाइस आपको बताते चलें कि organic kheti के लिए जो हम पौधों पे, हरे पौधों पे जो डिपेंड करते हैं, उसमें से सनई, ढैंचा, उड़द आ उड़द आदि की बुआई कर दी जाती है। उसको 35 से 40 दिन के बाद जो है उसकी जुताई करा दी जाती है। अक्सर इसकी बुआई, अक्सर अक्सर क्या मोस्टली इसकी बुआई जो की जाती है गाइस, जो होती है लगभग मई के महीने में। मई में मई के महीने में इसलिए बुआई कराई जाती है क्योंकि उसके बाद हो जाता है लगभग 35-40 दिन में लगभग ढाई से तीन फीट का, उसका इसको रोटावेटर जुताई कर देते हैं। जुताई करने के बाद इसको सड़ने के लिए छोड़ देते हैं, जिससे कि ये पौधे पौधे द्वारा उगाया गया ये कंपोस्ट तैयार होता है, पौधे के द्वारा एक कंपोस्ट तैयार होता है जो कि बहुत ही बेहतरीन होता है और वो अपने फसल के लिए जो है पूरे साल भर के लिए जो जो उस उसके पश्चात जो फसल उगाते हैं उसके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट और बहुत ही हेल्दी होता है। तो गाइज़ अब समझ में आपको आने लग गया होगा कि आखिर में organic kheti क्या है। जितना अधिक से अधिक आप नेचुरल, जितना अधिक से अधिक आप प्राकृतिक रूप से खेती करेंगे, जितना अधिक से अधिक रासायनिक पदार्थों का यूज़ बंद करेंगे, प्रयोग बंद करेंगे, उतना ही ज़्यादा आप जैविक खेती की ओर बढ़ते चले जाएंगे। तो गाइस इसके लाभ और हानि के बारे में आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, क्योंकि यार जैविक खेती पूरी तरह से नेचुरल है, नेचर को सपोर्ट करती है, पर्यावरण को सपोर्ट करती है, हमारे जल जल को सपोर्ट करती है, खनिज को सपोर्ट करती है, हमारी मृदा को सपोर्ट करती है और वो सबको नेचुरल ढंग से ग्रोथ करती है और सब में बैलेंस बना के रखती है। और गाइस जो हमारी रासायनिक खेती होती है, यूरिया होती है, पोटास, ये सब तमाम चीज़ें जो भी होती हैं वो सब आप अपने विकीपीडिया में देख लीजिएगा, अपने माता और पिताजी से पूछ लीजिएगा कि वो सब चीज़ें क्या होती हैं। और वो इतनी जहरीली होती हैं कि जब भी आपका क्रिएटिनिन लेवल बढ़ता है उसमें यूरिया की मात्रा अधिक पाई जाती है। जब आप जब भी आपको यूरिन की प्रॉब्लम होती है, यूटीआई की प्रॉब्लम होती है, उसमें यूरिया की मात्रा अधिक पाई जाती है। तो यूरिया गाइस जहाँ भी रहेगा आपको नुकसान ही करेगा। ब्लड में यूरिया, शुगर, ब्लड में यूरिया, जहाँ भी यूरिया रहता है पूरी तरह से नुकसान करता है, किडनी को डैमेज करता है और तमाम चीज़ें होती है, यूरिया लेवल बढ़ जाता है। तो यूरिया को घटाइए और अब रासायनिक खाद और ये फर्टिलाइजर्स को कम कीजिए और ऑर्गेनिक की ओर बढ़िए। तो गाइस करते हैं वीडियो के यहीं समाप्त। और मेरे organic kheti के बारे में और कुछ जानना हो तो मैं गाइज और भी आगे वीडियोज़ लेके आता रहूँगा और मैं अक्सर बताता भी रहता हूँ कि मैं किस तरह से organic kheti कर रहा हूँ। तो गाइज अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ कीजिएगा शेयर और कीजिएगा एक प्यारा से कमेंट, कीजिएगा वीडियो को लाइक। तो गाइज इसी तरह के अच्छे अच्छे कंटेंट मैं आपके लिए लेके आता रहूँगा। गाइज नेचुरल खाइए, फिट रहिए, हेल्दी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, जय गंगे मैया।